Welcome to CTC by rakhi choubey। इस वीडियो में हम लोग जनरल पेपर की बात करेंगे कि जनरल पेपर जो है जिसमें क्या क्या कवर हो रहे हैं, English, Hindi, GK, current affair, reasoning, math, computer और पेडागोजी। ओके, तो ये जो सब्जेक्ट है इसमें क्या क्या ऐसा पढ़ना है कि जो एग्ज़ाम्स में जब पेपर आए, क्योंकि सब्जेक्ट तो हम लोग प्रिपेयर कर ही रहे हैं और सब्जेक्ट का जो वेटेज है उसके साथ जनरल पेपर का भी वेटेज काफ़ी अच्छा है, तो हम लोग क्या ऐसा पढ़ें, क्योंकि सब्जेक्ट का ही सिलेबस इतना लेंदी होता है और एग्ज़ाम के लिए टाइम बहुत कम है, ठीक है। तो हम लोग कैसे प्रिपरेशन करें, क्या क्या ऐसा टॉपिक है जिसको हंड्रेड परसेंट हमें करके ही जाना है और उस टॉपिक से क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड आते हैं। मतलब जितने एग्जाम्स हर एक ईयर एग्ज़ाम होते हैं तो हर एक ईयर उस टॉपिक से क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, आज डिस्कस करेंगे उस टॉपिक को। ओके, उस टॉपिक को पहले देखते हैं हम लोग और उसको डिटेल्ड में देखेंगे कि जैसे इंग्लिश है तो इंग्लिश के अंदर क्या क्या ऐसा पढ़ के ही जाना है हमें, ताकि हम बाकी के पोर्शन छोड़ भी दें तो इतना कोई इफेक्ट नहीं होता, बट डैम श्योर कि उस टॉपिक को करना है और उससे क्वेश्चंस वहाँ हमें मिलेंगे ही मिलेंगे और हमारा स्कोर जो है वो इम्प्रूव हो पाएगा, अच्छा हो पाएगा। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे। जनरल पेपर में सबको पता है कि कितने मार्क्स का आ, कौन सा पार्ट रखा गया, बट फिर भी मैं एक बार रिमाइंड करा देती हूँ। जैसे इंग्लिश है दस का है, हिंदी भी टेन का रखा गया है, जीके और करंट अफेयर टेन का है, रीजनिंग फिफ्टीन का है, मैथ टेन, कंप्यूटर पाँच और फिर पेडागोजी ट्वेंटी। इसके बाद आपका सब्जेक्ट कंसर्न है। ओके, ये सबको पता हो गया। अब देखिए इसमें कौन सा कौन सा पोर्शन है जिस पे बहुत ज़्यादा हमें फोकस करना है और किसको हम लोग स्केप कर सकते हैं इस पार्ट के अंदर, वो देखिए पहले इंग्लिश की बात करते हैं, ठीक है। दस मार्क का इंग्लिश है, ये जो एग्जाम है इसमें नेगेटिव मार्किंग है, ठीक, सबको पता है। अब नेगेटिव मार्किंग है तो पता है जो कट ऑफ होता है, जो मेरिट लिस्ट बनती है ना, उसमें पॉइंट टू फाइव नंबर से भी हम लोग रह जाते हैं, बहुत क्रिटिकल पॉइंट होता है वो। तो इसलिए एक एक मार्क जो हमारे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मे बी हम लोग सब्जेक्ट में नहीं अचीव कर पाए वो, तो हेल्प होगा हमारा जनरल पेपर से ही हेल्प होता है। फिर यही है जो वहाँ जाके फिर बचाता है आपको, क्योंकि सब्जेक्ट में इतना ज़्यादा सिलेबस होता है कि हम लोग क्या पढ़े क्या ना पढ़े और वहाँ पे मार्क्स नहीं बन पाते हैं अच्छे। तो ये जो पोर्शन है ना, यही आपको मेरिट लिस्ट में लाने में हेल्प करता है। चलिए देखते हैं इंग्लिश के अंदर क्या क्या पढ़ना ज़रूरी है। ये जो करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, okay, correct form of verb से आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन दिखेगा ही दिखेगा। मैंने ऑलमोस्ट लगभग मान लीजिए रिपीटेडली मैंने छः सात ईयर्स का पेपर उठा के देखा था अभी, सब में ही इस फॉर्म, मतलब जो करेक्ट फॉर्म होता है, लाइक आपके पास क्या है, सेंटेंस दिया हुआ है, ठीक है, और सेंटेंस सेंटेंस के अंदर कहाँ कहीं पे मिस्टेक है, किसी जो वर्ब का कोई फॉर्म है उसमें मिस्टेक कर दिया है, तो आपको चूज करना है उसमें कि उसका करेक्ट फॉर्म कौन सा है, उसको टिक आउट करना है, सेलेक्ट करना है। मोस्टली हर एक रिपीटेड, हर एक साल इससे आपको क्वेश्चन मिलेगा, एक दो हर एक साल मिलेगा। तो मतलब ये वो टॉपिक है जिसको हमें छोड़ना नहीं है, प्रैक्टिस करना है इसके क्वेश्चन जितने भी पैटर्न बन सकते हैं वर्ब पे वो करना है। ओके, सेकंड है आइडियम्स एंड फ्रेजेस। दैट ये जो आइडियम्स एंड फ्रेज है ना, जो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मोस्ट ये जो फ्रेज वाला क्वेश्चन है वो आपको दिखना ही दिखना है, डैम श्योर। एक्चुअली मैंने इस वीडियो में टॉपिक ही वो उठाया जिससे आपको पेपर में क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। कोई ये नहीं कह सकता कौन सा क्वेश्चन मिलेगा, बट इस टॉपिक से क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि रिपीटेडली हर एक साल जो पैटर्न है वो हर एक साल ही इस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। ये जो फ्रेज वाला है, जैसे मान लीजिए कि आपके पास क्या है, गिव्स द, जो मतलब लाइक एक सेंटेंस दिया हुआ है, ठीक है, या फिर एक वर्ड दिया हुआ है और उस वर्ड को एक्सप्लेन करना है कि वो वर्ड है उसको कौन सा, बहुत सारे लाइंस दिए हैं ऑप्शन में, तीन चार लाइन दी है कि कौन सा लाइन उसके लिए बेस्ट उसको एक्सप्लेन कर रहा है, बेस्ट फिट बैठ रहा है, उस टाइप उस टाइप का क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा आपको दिखेगा। मतलब इसको भी करना है हमें। थर्ड है एरर। ये एरर वाला भी मतलब दिखेगा ही दिखेगा, एट्टी परसेंट इसके चांस है दिखने की, ठीक है। तो एरर में क्या होता है, देखिए जैसे I am going to school, like एक सेंटेंस है तो उसको पार्ट्स में दिए होते हैं, जैसे आई हो गया, फिर एम गोइंग एक साथ रख लिया, फिर टू स्कूल लग गया, तीन पार्ट्स में हमने डिवाइड कर दिया। अब आपको क्या करना है, इन तीनों पार्ट्स में से कौन सा पार्ट है जिसके अंदर मिस्टेक है वो पार्ट आपको चूज करना, ऑप्शन ए बी सी डी दिया होता है। तो इससे एटी परसेंट चांस है कि इस टाइप के क्वेश्चंस दिखेंगे दिखेंगे, तो इसको भी प्रैक्टिस करना और बहुत ईजी है। इन सब क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने में कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है हमारा, और वहाँ पे हम स्कोर कर लेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि थोड़ा सा टाइम देके और हमारा स्कोरिंग अच्छा हो जाएगा। नेक्स्ट है एंटोनियम्स और सिनोनियम्स। इसमें क्या होता है, देखिए एंटोनियम्स अपोजिट वर्ड ये थोड़ा ज़्यादा है सिनोनियम्स के कंपैरिजन में, वो इसलिए इसमें जैसे कोई भी वर्ड दिया हुआ उसके अपोजिट मीनिंग आपको ढूंढना है, या फिर कोई भी वर्ड दिया हुआ और सिमिलर, ये जो सिमिलर वाला है वो आप फ्रेज में भी कर सकते हैं कि कौन सा बेस्ट बैठ रहा है, और या फिर यहाँ पे भी कि सिमिलर कौन सा है वो। ये टॉपिक्स है इंग्लिश के। इसके अलावा अगर हम ना भी कुछ करेंगे तो चलेगा, हमारे दस में से सात आठ हम लोग अटेम्प्ट कर ही लेंगे। तो नहीं ज़्यादा टाइम है, अगर एग्ज़ाम जैसे फिफ्टीन मई के अराउंड ही हो गया, एक्सटेंड नहीं हुआ डेट, या फिर जो सडनली जो सिचुएशन आ गया है अभी कोरोना का इतना ज़्यादा अनकंट्रोल्ड वे में, तो मे बी एग्ज़ाम एक्सटेंड हो जाए। और अगर नहीं हुआ, एक्सटेंड होगा भी तो फिर जून में ही होगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना। तो अगर नहीं हुआ, मई में ही हो गया, तो ये टॉपिक्स है ना, ये टॉपिक्स जो है वो हमें सब्जेक्ट के साथ, मैंने क्या बताया था ट्रिक में, जो स्ट्रेटजी है उसमें सब्जेक्ट कवर करना है हर एक दिन। ऐसा नहीं है हर एक दिन हम पढ़ रहे हैं उसमें सेवेंटी परसेंट वेटेज हमारा जो स्टडी टाइम है उसका देना है आपको सब्जेक्ट को, थर्टी परसेंट आपको देना है इस जनरल पेपर को। तो उस थर्टी परसेंट टाइम में मान लीजिए एक दिन आपने इंग्लिश का करेक्ट फॉर्म कर लिया, एक दिन आइडियम्स एंड फ्रेज कर लिया, इस तरह से करिए। इंग्लिश के अंदर ये कुछ टॉपिक्स है जिनको आपको करना ही करना है, इनको आप नहीं छोड़िएगा, ठीक है। सात से आठ स्कोरिंग यहाँ से हो जाएगा इससे ही।
नेक्स्ट है हिंदी के अंदर देखते हैं क्या क्या करना है। ओके, हिंदी के अंदर देखिए मुहावरे जो होते हैं ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर कम से कम सौ डेढ़ सौ मुहावरे, और जनरली ये मुहावरे हमें याद भी होते हैं, ये एक बार बस देखना होता है और मुहावरे याद भी होते हैं और इससे स्कोरिंग बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि सटीक है, मुहावरे का एक ही अर्थ ही होता है, सीधा टिक मारना है, उसमें नेगेटिव मार्किंग का हमारा कोई चांस ही नहीं होगा। तो ये पोर्शन बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होता है, इस पर ज़रूर अटैम्प्ट कर, मतलब इसका प्रैक्टिस ज़रूर करना है हमें, ठीक है। नेक्स्ट है ग्रामर, या ग्रामर है ना, इसका बहुत ज़्यादा वेटेज है, क्योंकि हिंदी में पूछा ही क्या जाएगा, एक तो मुहावरा मान लीजिए और ग्रामर, इससे ही दस मार्क्स कवर हो जाते हैं। ग्रामर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ग्रामर मतलब व्याकरण, इस जैसे लाइक कि ना कोई सेंटेंस दिया उसके अंदर कौन सा समास है, कौन सा कारक है, कोई वर्ड है, संधि विच्छेद करना है, तो ये सब टाइप्स का जो है ना, जैसे कोई सेंटेंस है उसमें कहाँ पे प्लूरल वर्ड्स है या फिर कहाँ स्त्रीलिंग पुल्लिंग कुछ मिस्टेक है, तो ग्रामर का जो बेसिक है ना, ये क्या है कि हम लोग बुक तो नहीं पढ़ सकते पूरी व्याकरण बैठ के, इसके लिए हम लोग सौ डेढ़ सौ कुछ एम सी क्यूज अटैम्प्ट कर लेंगे तो हो जाएगा, पता चल जाएगा कि ग्रामर में क्या क्या क्वेश्चंस बनते हैं। ये कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं लगा मुझे, पोर्शन बहुत ईजी है और स्कोरिंग है, हर बार रिपीटेडली ज़रूर ही पूछे जाते हैं। इसे पूछेगा क्या हिंदी में, वो मेन व्याकरण ही पूछता है और कुछ नहीं पूछेगा वो। वन वर्ड आंसर, हाँ ये भी ऑलमोस्ट ये एटी परसेंट है, जैसे उसमें था ना ये एटी परसेंट में नहीं दिया था इसको, एरर वाले को एटी परसेंट, वैसे ये है एटी परसेंट में कि आएगा ही आएगा, ठीक है। ये जो वन वर्ड होता है ना इसको एटी परसेंट में रख के चलिए कि आता ही है। जैसे कि जैसे उस मूल मूल ध्वनि को क्या कहते हैं जिसके खंड ना हो सके, ठीक है, ऐसा कुछ कि लाइक सेंटेंस दिया हुआ है और आपको वन वर्ड में उसे एक्सप्लेन करना है, नाम देना है कि क्या कहते हैं। दूर से फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार क्या कहलाता है, इस टाइप का, ठीक है। तो ये हो गया हिंदी का पोर्शन। हिंदी बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं है, सॉरी वेटेज कह रही हूँ, हिंदी में बहुत ज़्यादा मतलब टाइम कंज्यूमिंग नहीं है सिलेबस, सिलेबस तो खैर लंबा है, बट ये वो टॉपिक्स हैं जो रिपीटेडली पूछे जाते हैं। मैं बार बार कह रही हूँ रिपीटेडली पूछे, क्योंकि मैंने अभी छः सात ईयर्स के पेपर उठा के देखे हैं और इनफैक्ट इससे भी ज़्यादा आठ नौ खोल के रखे थे, तो सब में ही मुझे दिखा कॉमन ये टॉपिक्स, इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये हो सकता है हमें इस बार भी दिखने को यही मिला और यही मिलेगा ही, और कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्वेश्चन कहाँ से बनाएंगे, वो ऐसे ही बनता है। तो इन सब टॉपिक्स को आपको क्या करना है, कवर करना है, डेफिनेटली करना है, इसको नहीं छोड़ना है तो नहीं छोड़ना है, हमारा स्कोरिंग में ये बहुत हेल्प करेगा। अब आ गया GK and CA current affair. ये वैसा टॉपिक है जिसका कोई लिमिट तो है नहीं, ये सबको पता है, बट इसमें कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं ना जिसका डैम सी और वहाँ पे क्वेश्चन आपको आना ही आना है, ओके। और जीके का भी जो वेटेज है वो देखिए, जीके और सीए दोनों का मिला के टेन है, तो इसमें सीए का क्या है कि आप छः महीने का देख लीजिए तो ठीक है, ओके चल जाता है, नेशनल इंटरनेशनल दोनों, बट हम नहीं उसमें ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करना है, जब एग्जाम एक्सटेंड हो जाएगा तो देखेंगे। बट जीके कुछ पार्ट्स हैं जिनको अब मतलब ऑब्वियसली करके ही जाने हैं, ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं बनते उन पर, सौ डेढ़ सौ एम सी क्यू करके जाएंगे, आ गया उसमें तो ठीक है।
जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इस पर ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं होते, घुमा फिरा के वही क्वेश्चंस होते हैं। जैसे ना इसके अंदर क्या आता है, जो आर्ट क्या कहते हैं उसको, कैबिनेट हो गए, पार्लियामेंट हो गए, लोकसभा हो गए, आर्टिकल्स हो गए, है ना, कि कौन सा आर्टिकल्स कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आता है। तो ये सब जो क्वेश्चन है ना डेफिनेटली दिखने को ही मिलेगा। ये जरूरी नहीं है टीचिंग का ही एग्जाम हो, ये कोई भी एग्जाम्स होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम, उसमें इस टॉपिक से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो अगर आप लोग किसी और चीज़ का भी प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आपका ये पोर्शन थोड़ा स्ट्रांग होगा, आता होगा, और नहीं कर रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसके लिमिटेड क्वेश्चन ही बनते हैं, वो हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर, ये एटी परसेंट वाले में है कि आएंगे, एटी परसेंट चांस है इसका, बट बाकी सब जो मैं जिसका नहीं कहती हूँ परसेंटेज वो हंड्रेड परसेंट आएंगे, ये एटी परसेंट में रखो आपकी, पहले बाकियों को करना है फिर इसको करना है। Important book and authors like कि जो रिलीजियस बुक्स वगैरह होते हैं ना हमारे, उनके बुक्स किसने लिखा है, ऑथर्स वगैरह, ये सब आते हैं इसमें। Now important days, ये ज़रूरी मिलेगा, भले हमें आ रहा हो या नहीं आ रहा हो, क्वेश्चन तो ज़रूरी मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे कि वर्ल्ड डे, कौन सा जो दिवस है वो कौन से दिन मनाया जाता है, या फिर इस दिवस पे हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं, किस डेट को होता है, कौन से ईयर को होता है, सबसे पहले कब मनाया गया था, तो ये सब जो डेज वाले हैं ना ये भी इंपॉर्टेंट होते हैं, डेट वाले डेफिनेटली ये आएंगे ही आएंगे। बजट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए बजट इससे रिलेटेड जो है ना क्वेश्चंस आता ही आता है आपको वहाँ पे। जैसे बजट में क्या हो गया कि लाइक कोई यूनियन बजट पास हुआ है, कोई स्कीम है, अब जैसे कोई स्कीम चल रहा है अभी मान लीजिए सर्व शिक्षा अभियान का, तो उस स्कीम के अंदर गर्ल्स को कितनी फंडिंग दी जाती है, मंथली लेबर्स को क्या मिलता है, जो किसान योजना चलता है उसमें किसको मतलब किसने उनको लॉन्च किया, किसने उसे लॉन्च किया और फिर कौन से कितनी राशि मिलती है, ये सब जो होता है ना बजट, जैसे एजुकेशन के ऊपर कितना बजट खर्च हो रहा है, ये सब फंडिंग जो है, तो इससे रिलेटेड ज़रूर क्वेश्चन दिखेंगे आपको। नेक्स्ट है स्पोर्ट्स, डेफिनेटली स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो ऑलमोस्ट दिखेंगे ही दिखेंगे, चाहे दिखे ना दिखे, एक तो दिखना ही है स्पोर्ट्स से रिलेटेड। अब इसमें क्या है, किसको गोल्ड मेडल मिला, कौन सा सिल्वर मेडल, कौन सा स्पोर्ट्स जो है वो कौन से सिटी में हुआ, कौन से कंट्री में हुआ, कौन सा पहला कंट्री है उसका विनिंग कौन सा है, तो ये सब जो है स्पोर्ट्स के अंदर आएंगे और इसको करना है। हम बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, बट सडन जो कुछ टॉपिक्स हैं इसके क्वेश्चंस कुछ जो हाईलाइटेड है ना नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, वो ज़रूर देखना है। उसके बाद है करंट अफेयर, इसका तो कोई अंत ही नहीं है, आप छः महीना का एटलीस्ट देख लीजिए, ठीक है। ये हो गए ये तीन पोर्शन जो इम्पोर्टेंट थे। मेनली मुझे इस वीडियो में डिस्कस करना था कि आप लोग अपने सब्जेक्ट के साथ इनको भी, इसको भी कवर करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात, इसके बाद क्या आता है हमारा, एक सेकंड, इसके बाद जो हमारा आता है वो Reasoning आता है। Reasoning को मैंने इस वीडियो में अभी नहीं लिखा है, नहीं इंक्लूड किया है, वो इसलिए क्योंकि Reasoning पे ना हम लोग एक डिटेल्ड वीडियो में बात करेंगे। Reasoning के अंदर कौन से कौन से टॉपिक बनते हैं, फिर उनमें से कौन सा कौन सा टॉपिक है जो हमें करना है, वो बिल्कुल नहीं छोड़ के जाना है, और उससे ऑलमोस्ट क्वेश्चन वहाँ दिखते ही हैं। फिर कौन से टॉपिक के अंदर किस किस पैटर्न के क्वेश्चन बनते हैं, बहुत ही ईजी होता है इनमें, पता है मतलब लाइक कोई भी टॉपिक ले लीजिए, जैसे फिगर्स वाला होता है, काउंटिंग फिगर्स, चार पांच पैटर्न होते हैं, कोई भी टॉपिक उठाइएगा उसमें बस चार पांच पैटर्न, ब्लड रिलेशन है उसमें सिर्फ चार पांच पैटर्न ही होंगे, बहुत ईजी होता है वो चार पांच पैटर्न। अब बस हमने मान लीजिए दस बारह क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लिया ना, और ये बहुत स्कोरिंग होता है, पता है ये पेपर में बहुत हेल्प करता है। हम सोचते हैं रीजनिंग बहुत टफ है, इसको इग्नोर कर देते हैं, बट जेनुअनली ये बहुत ईजी पोर्शन होता है, बस एक बार इसको थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है। वन वीक यानी पता है रीजनिंग में अगर आपने वन वीक दे दिया रीजनिंग को तो पंद्रह मार्क्स में पंद्रह आ जाए आ जाएंगे वहाँ पे। रीजनिंग में लिमिटेड टॉपिक्स होते हैं, लिमिटेड पैटर्न होते हैं, क्वेश्चन चाहे वो कुछ भी दे, डेटा ही बस अलग होता है और कुछ नहीं अलग होता। पंद्रह में से पंद्रह आप स्कोर कर सकते हैं, जो कि सब्जेक्ट में नहीं कर सकते वो आप रीजनिंग से कर सकते हैं। तो इसमें एक डिटेल वीडियो देखेंगे, इसलिए इसमें मैंने इंक्लूड नहीं किया इसको, ठीक है। रीजनिंग और मैथ ये दोनों पोर्शन इसमें डिटेल्ड में एक वीडियो बनाएंगे और उसमें बात करेंगे उसको, ठीक है, इसलिए मैंने इसमें कवर नहीं किया इसको। नेक्स्ट है कंप्यूटर, Computer Literacy. ये मैंने अब इसके जो सिलेबस है वो आप लोगों ने देखा होगा, थोड़ा लंबा है, इसके वेटेज के हिसाब से सिलेबस लंबा है, बट पता है क्या, ये पोर्शन बहुत ही स्कोरिंग है। आप अगर थोड़े उन जो इनका जो सिलेबस है कंप्यूटर का, अगर सिलेबस आपने देखो, मैंने डिस्कस किया, आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए वहाँ मिल जाएगा। और जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चंस मतलब लिमिटेड क्वेश्चंस है, मतलब मैक्सिमम हज़ार मान लो आप, या फिर बारह सौ, उससे बाहर कोई क्वेश्चन ही नहीं बनता। आप बताओ अगर उस बारह सौ को हमने कर लिया, उस हज़ार को कर लिया, तो पाँच में से पाँच हमारे पक्के हैं। जो अदर पोर्शन को हम कवर करेंगे तो ज़रूरी नहीं है हमें उतना मार्क्स मिल जाए, बट इसमें क्या उतने ही क्वेश्चन ही बनते हैं। तो एग्जामिनर क्या करेगा, कहाँ से क्वेश्चन बना के देगा, अपने घर से तो नहीं बनाएगा, उन्हीं में से क्वेश्चन बनाएगा, और वो क्वेश्चन हमें पता है। तो पाँच में से पाँच तो आने ही आने हैं। और जो अभी हमने सीरीज स्टार्ट किया है ना फाइव हंड्रेड का, ओके, जो फाइव हंड्रेड का हमने सीरीज स्टार्ट किया है उसमें क्या है, उससे तो डन है कि तीन उस पाँच में से, क्योंकि वो टॉप के क्वेश्चंस मैंने उठाए रिपीटेडली जो आते हैं, तो उसमें से तीन तो डन है, मतलब श्योर ही श्योर है। और जैसे एग्ज़ाम अगर एक्सटेंड होता है, थोड़ा सा भी हमें टाइम मिलता है, तो हम लोग उस सीरीज़ को पाँच सौ से हज़ार कर लेंगे, ताकि कोई चांस ना रहे। जितना क्वेश्चंस बनता है उस पोर्शन से एक एक क्वेश्चन हम लोग देख लें और पाँच में पाँच फिक्स करके जाए, क्योंकि रीजनिंग पंद्रह और कंप्यूटर पाँच, ये ऐसा स्कोरिंग है, ये बिल्कुल स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें एक भी नहीं छूटता है। रीजनिंग तो बहुत ही ईजी है और वैसे ही कंप्यूटर है, सिर्फ थोड़ा सा माइंड लगाने की जरूरत, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा तो ये स्कोर जो है ना ये आपके फिक्स हो जाएंगे। और जनरल पेपर ही ऐसा है जो आपको मेरिट लिस्ट तक पहुंचाता है, सब्जेक्ट वो है जो सिर्फ क्लियर कराएगा आपको एग्जाम को, समझ रहे हैं, लाइक कि कोई कट ऑफ है उतना, लेकिन मेरिट लिस्ट में टॉप पे जाना है तो जनरल पेपर ही आपको उस मेरिट लिस्ट में लाता है, तो इसलिए इस पर फोकस करना बहुत ज़रूरी होता है। कंप्यूटर देख लिया हमने, बता दिया कि पाँच सौ का सीरीज करना है, उसमें से तो तीन मार्क्स पक्का है, तीन से चार भी ले लीजिए, बट अगर एग्जाम एक्सटेंड होता है तो हम लोग पाँच सौ और करेंगे, हज़ार क्वेश्चंस करेंगे, ताकि एक मतलब एक मार्क्स भी खोने का हमारे पास कोई ऑप्शन ना रहे। नेक्स्ट है पेडागोजी।
ठीक है। पेडागोजी में इसका सिलेबस मैंने अपलोड कर दिया है, देख लीजिए वहाँ से। पेडागोजी में आपने जब EMRS का सिलेबस देखा होगा, जो मैंने बताया है पेडागोजी में, इसके अंदर सीधा सीधा सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, NEP, okay. ये जो न्यू एजुकेशनल पॉलिसी आया है वो है, सबसे पहले लिखा हुआ है NEP 2020। ये जो पोर्शन है ना NEP 2020 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ भी आपको क्वेश्चन दिखने को मिल जाएगा। और ये NEP उसमें जीके और करंट अफेयर में भी इससे पहले ये इसलिए नहीं आते थे एग्जाम्स में क्योंकि ये टॉपिक ही नहीं था, नया तो ऐड ही हुआ है लास्ट ईयर, इसलिए ये जीके सीए में भी मिल सकता है आपको और पेडागोजी में भी मिल सकता है। तो एक और NEP में कोई बहुत ज़्यादा क्वेश्चन लिमिटेड 200 से 250 क्वेश्चन है, उसी को इस तरीके से घुमा के, उसी को उस तरीके से घुमा के, बट जो लिमिटेड क्वेश्चन है वो उतने ही है, 200 मैक्सिमम है, आई थिंक 200 भी नहीं है, क्योंकि हमने प्रैक्टिस किया ना हज़ार कितने 200 क्वेश्चन प्रैक्टिस किया ऑलमोस्ट 200 250, देखने एक ही क्वेश्चन को घुमा के कभी इधर से घुमा के कभी उधर से। तो NEP के, और हाँ ये जो हिंदी मीडियम वाले कैंडिडेट हैं उनका यही कंप्लेन रहता है कि मैं इंग्लिश में पढ़ा रही हूँ, हिंदी में वीडियो प्रोड्यूस करूँ, फिर क्या होता है जो इंग्लिश मीडियम वाले वो उसमें जाके कमेंट करते हैं कि मैडम प्लीज़ इंग्लिश में बनाइए। तो ये अलग अलग मैं हिंदी में भी इंग्लिश में भी नहीं कर पाती हूँ, और हिंदी का जो टाइपिंग है ना वो बहुत टिपिकल हो जाता है करने के लिए, एक एक क्वेश्चन को पहले ट्रांसलेट करो फिर हिंदी में टाइप करो, बहुत टाइम कंज्यूमिंग टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। थोड़ा सा एडजस्ट कीजिए आप लोग, कॉपरेट कीजिए। इंग्लिश है तो क्या हुआ, मैं उस क्वेश्चन को एक्सप्लेन तो करती हूँ ना, हिंदी में ही करती हूँ एक्सप्लेन, अच्छे वे में करती हूँ, तो आप लोग मेरी बातों को सुनिएगा ना उसमें, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है और आंसर क्या आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जो हमने दो सौ अढ़ाई सौ क्वेश्चन किए ना उससे पता, और ये जो पेडागोजी है ना ये ट्वेंटी मार्क्स का है ना, इसमें आप टेन मार्क्स NEP को दे दीजिए, मेरा मानिए तो टेन मार्क्स आप NEP को मान सकते हैं, या टेन मार्क्स में से हो सकता है यहाँ सात आठ हो जाए और दो आपको जी के सी ए के अंदर मिल जाए, बट टेन दे दीजिए आप इसको। अब दस मार्क्स बताइए कम होते हैं, दो सौ अढ़ाई सौ क्वेश्चन पढ़ने से अगर आपको दस मार्क्स मिल रहा है, आठ दस मार्क्स मिल रहा है, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई प्रॉब्लम है, बहुत अच्छी चीज़ है। इसलिए NEP का वीडियोज़ अगर किसी ने नहीं देखा है तो उसको पहले देखिए अच्छे से, एक एक क्वेश्चन उसका एकदम रटा होना चाहिए बहुत अच्छे से, ठीक है। और बाकी जो अलग पोर्शन है पेडागोजी के, क्योंकि अगर आप मैंने प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर देखा ना उसमें क्या था, डीपली है पेडागोजी का जो सिलेबस है, क्योंकि आज तक यही होता था, जो सिलेबस था वो अलग है, डीपली है बहुत ज़्यादा, बट EMRS ने क्या किया उसको बिल्कुल शॉर्ट कर दिया, जो मेन मेन टॉपिक है उसको ही उठाया। देखा होगा सिलेबस बहुत ही आ, मतलब बहुत ही छोटा वो है, ब्रीफली है। NEP को सबसे टॉप में उन्होंने रखा है, इसलिए NEP पे मैं बार बार फोकस कर रही हूँ। मैं वीडियो में भी बोलती थी उसको ज़रूर देखना है, देखिए ये वेटेज है, इसका वेटेज बहुत अच्छा है, इसलिए इसको, और थोड़े से क्वेश्चंस में अगर हमें इतने मार्क्स मिलते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको रट जाइए। और पेडागोजी का जो बाकी के टॉपिक्स है ना उसके MCQs हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। मैं अभी अरेंज करती हूँ, उसके बाद पहले इस पर काम कर रही थी, क्या नाम है इसका, कंप्यूटर लिटरेसी, उस पर काम करी, वो ख़त्म हो जाएगा जैसे ही सीरीज, तो बाकी के सीरीज स्टार्ट करेंगे। उसके पैरेलल में, कंप्यूटर लिटरेसी के पैरेलल में अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि ये जो पोर्शन है, ये जो जनरल पेपर का पोर्शन है, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, Reasoning पे मैं एक डिटेल वीडियो आप लोगों को बता दूंगी। बाकी के जो पोर्शन है इसको आप लोग को क्या कैसे करना है, मतलब प्रैक्टिस क्या चाहते हैं आप कि ऐसा वीडियोज़ मैं बनाऊं दो तीन जिसमें सिर्फ इंग्लिश के ही क्वेश्चन हम लोग प्रैक्टिस करें, फिर अलग से वीडियोज़ बनाएं जिसमें हिंदी के प्रैक्टिस करें, या फिर मिक्स क्वेश्चन चाहते हैं कि जैसे उसमें दो चार इंग्लिश के भी हो, दो चार हिंदी के भी हो, दो चार जीके से भी हो, दो चार ये पेडागोजी से भी हो, दो चार कंप्यूटर से भी हो, ऐसे मिक्स चाहते हैं तो वो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। फिर हम लोग सीरीज स्टार्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग, जैसा कैंडिडेट का रिक्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग हम लोग सीरीज स्टार्ट करेंगे। ओके, I hope मैं जो ये एक्सप्लेन कर रही हूँ आप लोग अच्छे से समझ पा रहे हो और ये आप लोग के लिए हेल्पफुल हो, और रियली ये बहुत हेल्पफुल होगा। बस आप लोग इस वे में पढ़ाई कीजिए, इस, इस टॉपिक को कवर कीजिए, डेफिनेटली वहाँ पे क्वेश्चंस दिखेगा ही। ओके।